Sikh regimental centre Ramgarh में 520 अग्निवीरों के पहले बैच की उत्कृष्ट पासिंग आउट परेड का समापन किया गया, जिन्होंने रेजिमेंटल सेंटर में अपना कठोर प्रशिक्षण पूरा कर लिया है। उन्होंने रेजिमेंट के आदर्श वाक्य निश्चय कर अपनी जीत करूं को साझा किया है और मजबूत, कुशल और लचीले सैनिक बन गए हैं, जो साहस, समर्पण और प्रतिबद्धता के साथ देश की सेवा करने के लिए तैयार हैं।
काल मैं अग्निवीर नवनीत सिंह पंजाब का रहने वाला हूँ। सबसे पहले मैं इंडियन आर्मी और Sikh Rejiment का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि मैं अपनी इकतीस हफ्तों की कड़ी ट्रेनिंग के पश्चात गौरवमयी Sikh Rejiment का हिस्सा बन चुका हूँ। आज का दिन मेरे और मेरे परिवार के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और खुशी वाला दिन है, जिसके लिए मैं अपने ट्रेनिंग सेंटर और इंस्ट्रक्टर स्टाफ का आभारी हूँ, जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया। मैं आप सभी को ये आश्वासन दिलाना चाहता हूँ कि मैं इंडियन आर्मी और Sikh Rejiment का परचम हमेशा ऊंचा रखूँगा।
प्रतिष्ठित हरबख्श ड्रिल स्क्वायर पर आयोजित समारोह में ड्रिल, अनुशासन और व्यावसायिकता का प्रेरक प्रदर्शन देखा गया, जो प्रत्येक अग्निवीर में उनकी प्रशिक्षण यात्रा के दौरान पैदा किए गए मूल मूल्यों को दर्शाता है। अग्निवीरों के परिवार के सदस्य, प्रशिक्षक संकाय और RAMGARH जिले के सम्मानित अतिथि इस महत्वपूर्ण अवसर का गवाह बने। उन्होंने अग्निवीरों की उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए उनकी सराहना की।
जय हिंद। सबसे पहले तो मैं सभी अग्निवीर और उनके परिवारजनों को हार्दिक बधाई देना चाहता हूं कि अपनी कड़ी ट्रेनिंग करने, Sikh Rejiment सेंटर में अपनी कड़ी ट्रेनिंग ख़त्म करने के बाद अब आज वो यहाँ से जो है पास आउट हो गए हैं और अपने अपने यूनिट्स के लिए अभी बहुत जल्द जो है मूव कर जाएंगे। Sikh Rejiment सेंटर में जो ट्रेनिंग हमारी है वो बहुत ही कठिन और चुनौतीपूर्ण जो है रही है, लेकिन हमारे इंस्ट्रक्टर स्टाफ ने बहुत ही सुचारू रूप से ये ट्रेनिंग जो है चलाई है और ये यकीन बना किया है कि हमारे जो ट्रेनिंग के जो हमारे मेन फाइव पिलर्स हैं, जिसमें कि physical training, weapon training, firing, tactics as well as इनकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, इन पांच पिलर्स को जो है बहुत ही सुचारू रूप से चलाते हुए आज एक बहुत ही अच्छे और बहुत ही काबिल जो है अग्निवीर्स को तैयार किया है, जो कि अभी हमारे देश के कोने-कोने में इस मातृभूमि की रक्षा के लिए जो है डिप्लॉय हो जाएंगे। और मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि ये सभी अग्निवीर्स जहाँ पर भी डिप्लॉयड होंगे, ये अपने मातृभूमि की रक्षा जो है बहुत ही कौशल और अखंडतापूर्ण जो है संपन्न करेंगे।
प्रतिष्ठित प्रशिक्षकों और अधिकारियों के कुशल मार्गदर्शन में अग्निवीरों ने हथियार, सामरिक प्रशिक्षण, नेतृत्व और नैतिकता सहित विभिन्न क्षेत्रों में अपने कौशल को निखारा है। उत्कृष्टता के प्रति उनकी प्रतिबद्धता और उनकी अदम्य भावना निसंदेह उन्हें भारतीय सेना के बेहतरीन प्रतिनिधियों के रूप में अलग करती है। परेड की समीक्षा lieutenant general PG K Menon, UYSM, AVSM, सैन्य सचिव और Sikh Rejiment के कर्नल ने की।
अपने संबोधन के दौरान उन्होंने अग्निवीरों की अनुकरणीय परेड के लिए उनकी सराहना की। साथ ही राष्ट्र के भावी नेताओं को तैयार करने में रेजिमेंटल सेंटर के प्रयासों को भी सराहा।
जो कि हमारे सिख रेजिमेंटल सेंटर के लिए एक लैंडमार्क डे है, यानी कि एक ऐतिहासिक दिवस है, जिसके अंदर अग्निपथ पॉलिसी के अंतर्गत हमारा पहला बैच अग्निवीर का आज पास आउट होके अपनी अपनी बटालियंस के लिए जा रहा है। और हमारा भारतीय सेना में हमारे सामरिक योग्यता और मनोबल को मजबूत करने के लिए विभिन्न प्रकार की ट्रेनिंग दी जाती है। इसके अंदर physical training, endurance training, martial arts, weapon training, combat technique skills और कई प्रकार के पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के ज़रिए उनको हम ट्रेन करते हैं। और हमारा यही उद्देश्य होता है कि एक सोल्जर को हम इस प्रकार से मेंटली और फिज़िकली टफ बना दें ताकि वो आने वाली चुनौतियों को, चुनौतियों का सामना कर सकें। और आज आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इनका भव्य पासिंग आउट परेड में इनका उत्साह था। और उस ट्रेनिंग के दौरान भी इन अग्निवीर्स ने पूरा अपना अनुशासन के साथ, जोश के साथ और कठिन परिश्रम से अपनी ट्रेनिंग ट्रेनिंग को संपूर्ण किया। और मुझे ये पूर्णतः विश्वास है कि यह अग्निवीर वर्तमान में आने वाली हर चुनौती को, चुनौती का सामना करेंगे और हमारी रेजिमेंट, Sikh Rejiment के मोटो निश्चय कर अपनी जीत कर के को सार्थक करेंगे।
न्यूज़ विंग के लिए RAMGARH से मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट।
Tufcon XT600 HCR TMT Rebar। पहले भी बोला था, अगर घर को बनाना है एक्स्ट्रा टफ।
तो आप भी दिखा सकते हैं अपनी हीरोपंती टफकॉन XT के साथ।